आज हम लोग इस वीडियो में देखेंगे कार्यपुस्तिका, ये प्रकृति कक्षा पाँच की पुस्तक है। तो इसमें आज हम लोग देखेंगे पाठ दस, पेड़ पौधों का जीवन। तो इसमें देखते हैं, पहला प्रश्न इसमें दिया गया है कि नीचे दिए गए चार्ट को पूरा कीजिए। तो इसमें पौधों में पोषण दिखाया गया है। तो पौधों में पोषण कितने प्रकार से होता है? दो प्रकार से होता है। एक स्वपोषी होता है, एक परपोषी होता है। स्वपोषी क्या होता है? जो पौधे अपना भोजन स्वयं बनाते हैं, वे जैसे हम कह सकते हैं कि हरे पेड़ पौधे, हरे पेड़ पौधे स्वपोषी होते हैं। क्यों होते हैं? ये पेड़, ये अपना भोजन स्वयं बनाते हैं। परपोषी यानी ये दूसरे के भोजन पर निर्भर करते हैं। पर का मतलब दूसरा और पोषी का मतलब पोषण, दूसरे के पोषण, दूसरे के भोजन पर निर्भर करते हैं। अब इसके बाद अब परपोषी क्या होता है? परपोषी को चार भागों में बांटा गया है। एक परजीवी होता है, एक मृतोपजीवी होता है, एक सहजीवी होता है, एक कीटभक्षी होता है। तो परजीवी क्या होता है? जो दूसरे जीव जंतुओं पर निर्भर करता है भोजन के लिए, क्या दूसरे जीव जंतुओं पर निर्भर करता है। और मृतोपजीवी क्या होता है? ये मृत जीवों से या सड़े गले पदार्थों से, मृत जीवों से अपना भोजन प्राप्त करता है। और सहजीवी क्या होता है? इसमें दो जीव जंतुओं की साझेदारी होती है, चाहे वो जंतु हो या वनस्पति हो, कहने का मतलब चाहे वो जीव हो या पौधा हो, दोनों आपस में मिल करके भोजन बनाते हैं। और इसके बाद है कीट भक्षी पौधा। अब यहाँ पे सहजीवी में वो दो जीव भी हो सकते हैं और दो वनस्पति, दो पौधे भी हो सकते हैं, या एक पौधा एक जीव हो सकता है, या एक जीव या एक पौधा भी हो सकता है। इसके बाद आता है कीट भक्षी पौधे। ये जो है अपना, अपने भोजन के लिए कीटों का भक्षण करते हैं, यानी कीड़े मकोड़ों का भक्षण करते हैं, कीड़े मकोड़े खाते हैं। अब इसके बाद दूसरा प्रश्न इसमें आता है कि जो जीव प्राकृतिक रूप से उपलब्ध सरल कच्चे पदार्थों का उपयोग करके अपना भोजन तैयार करते हैं वे कहलाते हैं विषमपोषी। विषमपोषी नहीं कहलाते हैं। स्वपोषी, आ, ये स्वपोषी और परजीवी और मृतोपजीवी। तो इसमें क्या बताया गया है कि, कि जो जीव प्राकृतिक रूप से उपलब्ध कच्चे पदार्थों का उपयोग करके अपना भोजन तैयार करते हैं वो क्या कहलाते हैं? स्वपोषी कहलाते हैं। यानी ये अपना भोजन प्राकृतिक रूप से स्वयं तैयार करते हैं। जैसे हम घास है, पेड़ पौधे हैं, ये सब क्या है? ये सब स्वपोषी में आते हैं। अब आगे आता है अगला प्रश्न है, अंतर लिखिए परजीवी और मृतोपजीवी में। तो परजीवी क्या होते हैं? ऐसे पौधे एवं जंतु जो अपना, यानी जो अपने भोजन के लिए दूसरे जीवित वस्तुओं पर, यानी जीवित पौधे व जंतुओं पर निर्भर करते हैं। जैसे हम अमरबेल, अमरबेल क्या होता है? अमरबेल ये किसी दूसरे पेड़ पर लिपटा होता है, तो ये जो है परजीवी कहलाता है।
अब आगे आता है मृतोपजीवी क्या होता है? ऐसे पौधे जो अपना भोजन स्वयं नहीं बनाते हैं, ये अपना भोजन मृत एवं सड़े गले पदार्थों से ग्रहण करते हैं, जैसे कुकुरमुत्ता। जैसे कुकुरमुत्ता क्या होता है, कहाँ होता है? जैसे सड़ी गली लकड़ी पड़ी होती है, लकड़ी पे अपना उगाता है और उसी से वो अपना पोषण प्राप्त करता है, अपना भोजन प्राप्त करता है। अब इसके बाद हम आते हैं अंतर लिखिए प्रश्न संख्या चार पे। स्वपोषी क्या होते हैं? यानी जो भोजन, जो पौधे अपना भोजन स्वयं बनाते हैं उसे स्वपोषी कहते हैं। जैसे हरे पेड़ पौधे क्या हैं, ये स्वपोषी हैं। परपोषी क्या होते हैं? ये सभी अपने भोजन के लिए पेड़ पौधे एवं अन्य जंतुओं पर निर्भर रहते हैं, यानी आश्रित रहते हैं। तो इसे हम क्या कहेंगे? परपोषी कहते हैं। तो हम इसके आगे देखते हैं। इसमें अगला प्रश्न आता है पेड़ पौधों का भोजन में निम्नलिखित में से किसकी अनुपस्थिति में पत्तियों में प्रकाश संश्लेषण नहीं होगा? तो रक्षक कोशिकाएँ दी गई हैं, रिक्तिका है और इसके बाद आता है कोशिकाओं के बीच के स्थान और क्लोरोफिल। तो हम देखते हैं कि क्लोरोफिल की अनुपस्थिति में प्रकाश संश्लेषण की क्रिया नहीं होगी। कहने का मतलब हम देखते हैं कि अगर पेड़ की कोई किसी भी पौधे की पत्तियाँ सूख जाती हैं तो धीरे धीरे वो पौधा भी सूख जाता है, नहीं वो पेड़ भी सूख जाता है। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि वो पेड़ पौधा जो है अपना भोजन बनाने में असमर्थ होता है। यानी पौधे अपना भोजन किस तरह से बनाते हैं? प्रकाश संश्लेषण की क्रिया से बनाते हैं। और प्रकाश संश्लेषण के लिए क्या होना चाहिए? क्लोरोफिल का होना बहुत आवश्यक है। अब आगे आता है कि निम्नलिखित विकल्प में कौन से, कौन सा कथन सही है। तो इसमें पहला दिया गया है कि सभी पौधे, सभी हरे पौधे अपना भोजन स्वयं बना सकते हैं। तो ये अभी हम लोगों ने पढ़ा था स्वपोषी में कि वे वे जंतु जो अपना भोजन स्वयं बनाते हैं उसे स्वपोषी कहते हैं। तो यहाँ पर हरे पेड़ पौधे अपना भोजन स्वयं बना सकते हैं, ये सही है। क्योंकि हरे पेड़ पौधे अपना भोजन कैसे बनाते हैं? प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में, उसमें किसी दूसरे पेड़ पौधों की जरूरत नहीं होती है। अब आता है इसमें हम इसको हम सही कर सकते हैं। इसके बाद अगला आता है कि अधिकांश जानवर स्वपोषी होते हैं, ये गलत है, क्योंकि हर एक जानवर किसी दूसरे पर जरूर डिपेंड करते हैं। जैसे हम गाय, भैंस, बकरी को भी ले लें तो ये दूसरे मनुष्यों पर डिपेंड होती हैं। और इसके बाद अगर हम देखते हैं कि मांसाहारी जंतुओं में हम आते हैं तो मांसाहारी जंतु जो है अन्य छोटे जीव जंतुओं को खाती हैं। तो यहाँ पे अधिकांश जानवर स्वपोषी होते हैं, तो कोई भी ऐसा जानवर नहीं है जो कि स्वपोषी हो। तो यहाँ पे ये कथन हमारा गलत है। आगे दिया गया है कि प्रकाश संश्लेषण के लिए कार्बन डाइऑक्साइड की आवश्यकता नहीं होती है, तो ये चीज़ बिल्कुल गलत है, क्योंकि प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में कार्बन डाइऑक्साइड की आवश्यकता होती है। यानी प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में कार्बन डाइऑक्साइड ग्रहण किया जाता है और ऑक्सीजन छोड़ा जाता है। तो अब इसमें दूसरा ये ये कथन हमारा गलत है। फिर अगला उसी में दिया गया है कि प्रकाश संश्लेषण के दौरान ऑक्सीजन मुक्त होती है। तो ये कथन सही है। तो इसका मतलब का और घा सही है। तो इसमें का और घा किसमें आ में आ रहा है, तो ये आ वाला कथन हमारा, ये आ वाला ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा। आगे दिया गया है कि जब हम आवर्धक लेंस के माध्यम से पत्तियों की निचली सतह का निरीक्षण करते हैं तो हमें कई छोटे छोटे छिद्र दिखाई देते हैं। ऐसे उद्घाटनों के लिए निम्नलिखित में से कौन सा शब्द दिया गया है? इसमें पर्णरंध्र दिया गया है। और आवर्धक लेंस पहले हम जाने, आवर्धक लेंस क्या होता है? आवर्धक लेंस होता है किसी चीज़ को बड़े रूप में देखना, यानी आप किसी छोटी चीज़ को देखेंगे तो वो बड़े आकार में दिखाई देगी। तो ऐसे हम अगर नंगी आंखों से देखें तो उसके छिद्र नहीं दिखाई देंगे, जो छोटे छोटे मतलब पत्तियों में जो छोटे छोटे छिद्र होते हैं। लेकिन अगर उसे हम आवर्धक लेंस से देखेंगे तो वो उस उनको वो बड़े बड़े रूप में दिखाई देगा और उसमें हमें छोटे छोटे छिद्र दिखाई देंगे। तो ऐसे उद्घाटनों के लिए, उद्घाटनों का मतलब जो ये छोटे छोटे छिद्र दिखाई देती हैं उनके लिए उद्घाटनों का प्रयोग किया गया है। आ, कौन सा शब्द दिया गया है तो ये इसमें हम पर्णरंध्र कह सकते हैं। आगे आता है कि नीचे दिए गए पैराग्राफ के रिक्त स्थानों को बॉक्स में दिए गए शब्दों से भरिए। तो पहला दिया गया है क्लोरोफिल, ऊर्जा, भोजन, कार्बन डाइऑक्साइड, पानी, प्रकाश संश्लेषण। अब इसमें जो है ये नोट दिया गया है कि एक शब्द का उपयोग एक से अधिक बार किया जा सकता है। तो इसमें हम एक मतलब एक शब्द का प्रयोग एक से अधिक बार कर सकते हैं। तो आते पहले में देखते हैं कि पत्तियों में एक हरे रंग का रंग द्रव्य होता है, जिसे हम क्या कहते हैं? क्लोरोफिल कहते हैं। तो इसमें हम क्या भर देंगे? क्लोरोफिल भर देंगे। फिर आगे आता है कि जो सूर्य के प्रकाश से यानी क्या अवशोषित करती है? ऊर्जा को अवशोषित करता है। यह प्रकाश संश्लेषण, यहाँ पे हम प्रकाश संश्लेषण लिखेंगे। यह प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया में कार्बन डाइऑक्साइड और पानी जैसे कच्चे माल के साथ प्रयोग किया जाता है, जिसके फलस्वरूप भोजन का निर्माण होता है। तो ये प्रकाश संश्लेषण की क्रिया को बताया गया है। इसको हम लिख सकते हैं तो इसको हम इस तरह से लिख सकते हैं कि पत्तियों में एक हरे रंग का रंग द्रव्य होता है, जिसे क्लोरोफिल कहा जाता है, जो सूर्य के प्रकाश से ऊर्जा को अवशोषित करता है। यह प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया में कार्बन डाइऑक्साइड और पानी जैसे कच्चे माल के साथ प्रयोग किया जाता है, जिसके फलस्वरूप भोजन का निर्माण होता है। अब इसके आगे हम देखते हैं पेड़ पौधों का भोजन।
अब इसमें दिया गया है पहला प्रश्न कि खमीर, मशरूम और ब्रेड मोल्स में पोषण के तरीके के लिए उपयोग किया जाने वाला शब्द क्या है? तो खमीर, मशरूम और ब्रेड मोल्स में पोषण के लिए तरीके, तो यहाँ पे कीट भक्षी है, ये गलत है, स्वपोषी है, ये गलत है, परजीवी, हाँ परजीवी हो सकता है, तो यहाँ पे हम इसमें परजीवी में निशान लगा देंगे। मृतोपजीवी ये भी गलत है, पोषण के तरीके परजीवी से होता है, मतलब परजीवी का उपयोग होता है। अब खमीर में क्या क्या होता है, दूसरे मतलब इसमें जो है बैक्टीरिया अपन अपन आ जाते हैं तो उसी की वजह से ये जो है खमीर का निर्माण होता है। अब इसके बाद आगे आता है कि कौन सा पौधा परजीवी पोषण लेता है। अब परजीवी पोषण कौन सा पौधा लेता है, इसमें अमरबेल है, मनीबेल है, घटपर्णी है, मशरूम है। तो हम देखते हैं कि अमरबेल, मनीबेल तो ये मतलब परजीवी पोषण लेता है, परजीवी पोषण में अमर अमरबेल को कह सकते हैं, क्योंकि अमरबेल का पौधा जो है दूसरे पौधों की सहायता से उगता है, ये दूसरे पौधों से लिपटा हुआ होता है अमरबेल, तो इसमें हम अमरबेल में निशान लगाएंगे। अब आगे आता है कौन सा पौधा मृतोपजीवी पोषण लेता है, तो मृतोपजीवी पोषण कौन सा पौधा लेता है, इसको हम देखते हैं अमरबेल है, बांस है, घटपर्णी है और मशरूम है। तो यहाँ पे यहाँ पे हम लिख सकते हैं मशरूम। अब आगे आता है मशरूम और कवक मोल्ड्स कहाँ कहाँ विकास करते हैं, तो इसका उत्तर हम इस तरह से दे सकते हैं। मशरूम और कवक मृत पदार्थों व सड़ी गली चीज़ों से अपना भोजन प्राप्त करते हैं और इन्हीं चीज़ों पर अपना विकास करते हैं। फिर आगे आता है कि जेमी जब अपना गृह कार्य करती थी तो उसकी खिड़की से उड़ने वाली मक्खियां उसे परेशान करती थी। अगले दिन वह नर्सरी गई और निम्नलिखित निम्न दर्शित पौधा खरीद लाई। तो चित्र में कौन सा पौधा दिखाया गया है ये हमें देखना है। ये वीनस फ्लाई ट्रैप है जो कि कीटों का भक्षण करता है। इसके संपर्क में जब कीड़े मकोड़े आते हैं तो ये जो है उसे अपने उसमें बंद कर लेता है और उसके बाद उसका पाचन भक्षण कर लेता है, खा लेता है। तो यहाँ पे ये चित्र दिखाया गया है, हम इसको देख सकते हैं। यहाँ पे ये देखिए घटपर्णी, ये वीनस फ्लाई ट्रैप दिखाया गया है। इसमें होता क्या है कि इनकी पत्तियां जो हैं चपटी दो भागों में चपटी होती हैं और दो भागों से बीच में जुड़ी रहती हैं और इनकी पत्तियां जो किनारे पर ये नुकीली होती हैं, कांटेनुमा होती हैं। ये उड़ते हुए कीड़े जैसे ही इस पर बैठते हैं तो ये क्या होती है, ये पत्तियां जो हैं दोनों हिस्से इनके बंद हो जाते हैं और कीड़े क्या होते हैं उसी में कैद हो जाते हैं। और फिर जब पत्तियों से एक पाचक रस निकलता है जो उस कीड़े को, वो पाचक रस जो है क्या करता है, उस कीड़े को गला देता है और उससे वो अपना पोषण प्राप्त कर लेते हैं। इसके बाद अगला आता है, अगला दिया गया है कि उपरोक्त पौधों, पौधे को उसकी खिड़की पर लगाने से जेमी की समस्या को हल करने में कैसे मदद मिली। तो चूँकि हम जानते हैं कि ये वीनस फ्लाई ट्रैप जो पौधा होता है ये जो है कीटभक्षी पौधा होता है तो जब ये वो जेमी जो है अपने पौधे अपने खिड़की पर ये पौधे लगा देता है, लगा देती है तो क्या होता है कि क्योंकि यह पौधा कीटभक्षी पौधा है, पौधे के संपर्क में, पौधे के संपर्क में जैसे ही कोई कीट आएगा, वह पौधा उसका भक्षण कर लेता है। तो इस तरह से उसको उसको मतलब उसकी समस्या जो है हल हो जाएगी। अब अगला प्रश्न दिया गया है कि जेमी के पड़ोसी पहले निम्न पौधा उगाया, ये कौन सा पौधा उगाए हैं? इसको देख लेते हैं। तो ये चित्र में दिखाया गया है, ये नेपेंथीस इसको बोलते हैं इंग्लिश में, इसको हिंदी में घटपर्णी पौधा भी बोलते हैं, इसको पिचर प्लांट भी बोलते हैं। तो ये पौधा होता क्या है कि इनकी पत्तियों का जो आगे वाला भाग है ये घड़े के आकार का होता है और इसके ऊपर एक ढक्कन लगा होता है। तो घड़े के ऊपर मीठा व खुशबूदार रस निकलता है, जिसके कारण जो कीट पतंगे आपस में इधर उधर उड़ते रहते हैं वो उसके मुख के पास आ जाते हैं और फिसल कर अंदर चले जाते हैं और उसका ढक्कन बंद हो जाता है। इस तरह से वो उसे पचाकर अपना पोषण प्राप्त करते हैं। तो ये अभी हमने देखा कि इस पौधे को क्या कहते हैं, इसको नेपेंथिस या घटपर्णी पौधा कहते हैं। तो इस पौधे का क्या नाम है, घटपर्णी पौधा, या इसे हम पिचर प्लांट भी कहते हैं। अब आता है कि जेमी और पहल दोनों के पौधों ने एक समान कार्य किया, हालाँकि इन्होंने इस कार्य को अलग-अलग तरीकों से किया। बताएँ कि प्रत्येक पौधे ने यह कार्य कैसे किया। अब वीनस फ्लाई ट्रैप और घटपर्णी पौधा, तो इसके बारे में हम बता चुके हैं। अब इस एक बार फिर से देख लेते हैं कि वीनस फ्लाई ट्रैप क्या होता है। इसकी पत्तियाँ जो है चपटी होती हैं और दोनों मतलब बीच में खुली होती हैं और आपस में दोनों जुड़ी हुई होती हैं और उनकी किनारे जो है नुकीली होती हैं। और जैसे ही कोई कीड़ा उड़ता है और इन पत्तियों के पास बैठता है तो होता क्या है कि पत्तियों के दोनों हिस्सों में बंद हो जाता है, यानी पत्तियों में कैद हो जाता है। और फिर जब कैद हो जाता है तो उस पत्ती से एक पाचक रस निकलता है और वो उसे गला देता है। इस तरह से वो अपना भोजन, वीनस फ्लाई ट्रैप अपना भोजन प्राप्त कर लेती है। इसके बाद आता है घटपर्णी पौधा। अभी हमने इसको पढ़ा था कि ये पिचर प्लांट होता है। इसमें इसमें क्या होता है कि इसका जो आगे का भाग होता है वो घड़े के आकार का होता है और उसमें एक ढक्कन लगा होता है।
और घड़े के ऊपर जो एक मीठा व खुशबूदार रस निकलता रहता है। तो जैसे ही कीट पतंगा कोई इसके पास आता है, वो कीट पतंगा उसी के मुख के पास जैसे ही आता है, वो उसमें नीचे फिसल जाता है और ढक्कन बंद हो जाता है और वो उसका पाचन कर लेता है। तो ये दोनों में अंतर हो गया। फिर आगे है कि सभी हरे पौधे मिट्टी से पोषण प्राप्त करते हैं और जीवित रहने के लिए अपना भोजन बनाने में सक्षम होते हैं। जेमी और पहल के पौधों को भोजन का एक अतिरिक्त स्रोत क्यों प्राप्त करते हैं? यानी जेमी और पहल के पौधों को भोजन का एक अतिरिक्त स्रोत क्यों प्राप्त करते हैं? अब इसके लिए हम जान लेते हैं कहते हैं कि सभी हरे पौधे मिट्टी से पोषक तत्व तो प्राप्त कर लेते हैं और जीवित रहने के लिए अपना भोजन बनाने में सक्षम होते हैं। लेकिन हमने देखा कि ये कीट पतंगों जो ये हमारी ये वीनस फ्लाई ट्रैप है और ये घटपर्णी पौधा है, ये दोनों जो है कीट पतंगों का तो भक्षण करता है। मतलब प्रकाश संश्लेषण, इसमें भी प्रकाश संश्लेषण की क्रिया होती है, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया से ये भोजन प्राप्त करते हैं, लेकिन ये कीटों का भक्षण क्यों करते हैं? तो ये कीटों का इसलिए भक्षण करते हैं क्योंकि इस तरह के पेड़ जो है तालाब के किनारे या दलदल स्थानों पे पाए जाते हैं और वहाँ पे नाइट्रोजन की कमी होती है। तो ये नाइट्रोजन की पूर्ति के लिए ये कीड़े मकोड़ों को खाते हैं और उनसे नाइट्रोजन की कमी को पूरा करते हैं। तो अब इसको हम पढ़ लेते हैं, इसको इस तरह से हम इसका उत्तर लिख सकते हैं कि कीट भक्षी पौधे प्रकाश संश्लेषण की क्रिया से भोजन प्राप्त करते हैं, लेकिन नाइट्रोजन की पूर्ति के लिए इन पौधों को कीट पतंगों का भक्षण करना पड़ता है। तो अब हमें समझ में आ गया कि हम ये कि मतलब प्रकाश संश्लेषण की क्रिया से तो भोजन, जैसे हम कहें कि ये पौधे प्रकाश संश्लेषण की क्रिया से भोजन प्राप्त करते हैं, तो फिर ये कीटों का भक्षण क्यों करते हैं? तो कीटों का भक्षण क्यों करते हैं? क्योंकि ये ऐसे स्थानों पे पाए जाते हैं, यानी तालाब में, तालाब के आसपास पाए जाते हैं या जहाँ दलदल स्थान होता है वहाँ पे नाइट्रोजन की कमी होती है और उस कमी को पूरा करने के लिए ये कीटों का भक्षण करते हैं और उससे ये अपनी नाइट्रोजन की पूर्ति करते हैं। अब इसके बाद हम आगे प्रश्न पे आते हैं, पेड़ पौधों का भोजन। नीचे दिए गए तीर के निशान दर्शाते हैं, उचित विकल्प के सामने सही का निशान लगाइए। अब यहाँ पे ये घास उगी हुई दिखाया गया है, ये खरगोश है और ये भेड़िया है। अब हमको इसकी सहायता से ये जो कथन दिए गए हैं उसमें जो सही बताया गया है, जो सही कथन है, उसमें हमें सही का निशान लगाना है। तो हम चित्र के देखते हैं कि चित्र ये घास उगी हुई है, घास को खरगोश खाता है और खरगोश को कौन खाता है, भेड़िया खाता है। तो पहला दिया गया है कि भेड़िया घास को खाता है, तो भेड़िया घास को तो नहीं खाता है, भेड़िया तो खरगोश को खाता है क्योंकि भेड़िया शाकाहारी होता है, सॉरी मांसाहारी होता है, तो ये गलत है कथन। अब दूसरे कथन पे आते हैं कि खरगोश भेड़िए को खाता है, तो खरगोश मांसाहारी होता है, खरगोश पेड़ पौधों को पत्तियों को खाता है, तो खरगोश ये भी कथन हमारा गलत है। फिर आगे आता है कि भेड़िया खरगोश को खाता है, भेड़िया खरगोश को खाता है, तो ये कथन सही है क्योंकि भेड़िया मांसाहारी होता है, वो खरगोश को खाता है, तो ये कथन सही है। अब उपरोक्त सभी ये गलत है।
अब आगे अगला प्रश्न इसी में दिया गया है कि नीचे दिए गए खाद्य श्रृंखला में जीवों को दर्शाया गया है। प्रश्न संख्या दो देखते हैं कि नीचे दिए गए खाद्य श्रृंखला में जीवों को दर्शाया गया है। ये पेड़ पौधे दिए गए हैं, ये कीड़े दिए गए हैं, ये पक्षी दिए गए हैं। यानी पक्षी क्या करता है? कीड़ों को खाता है। कीड़ा क्या करता है? पेड़ पौधों को खाता है। जो कीड़े होते हैं वो पेड़ पौधों को खाते हैं। अब इस खाद्य श्रृंखला के लिए कौन सा स्रोत, मतलब इस खाद्य श्रृंखला के लिए ऊर्जा का स्रोत क्या है? तो ऊर्जा का स्रोत क्या है? सूर्य है। क्योंकि सूर्य जो है पेड़ पौधों, सूर्य से जो है पेड़ पौधे, पेड़ पौधों पेड़ पौधों को भोजन मिलता है और फिर पेड़ पौधे जो है कीड़े को खाते हैं और कीड़े को पक्षी खाते हैं। यानी अगर यहाँ पे सूर्य ना हो तो इन लोगों का पोषण मिलना बहुत मुश्किल है, इनको ऊर्जा का कोई स्रोत इनके पास नहीं रहेगा। अब आगे है कि प्रखर किताब में पढ़ता है कि सभी प्राणियों और वनस्पतियों का भोजन सूर्य पर निर्भर करता है। इस कथन से आप कितना सहमत हैं? तो हम इस कथन से पूरी तरह सहमत हैं, क्योंकि ऊर्जा का सबसे बड़ा स्रोत सूर्य है और सभी पेड़ पौधे सूर्य से प्राप्त ऊर्जा प्राप्त करते हैं जो अन्य जंतुओं द्वारा ग्रहण किया जाता है। जैसे उदाहरण के तौर पे हम देख लेते हैं कि सूर्य से क्या है, पेड़ पौधे पेड़ पौधे सूर्य से अपना ऊर्जा प्राप्त करते हैं और फिर अन्य जीव जंतु जो भी होते हैं वो पेड़ पौधे पे डिपेंड करते हैं, वो पेड़ पौधे को खाते हैं। मांसाहारी जो जो शाकाहारी जीव जंतु हैं पेड़ पौधों को खाते हैं, जो मांसाहारी जीव जंतु हैं वो उन जंतुओं को खाते हैं जो पेड़ पौधों को खाते हैं। कहने का मतलब जैसे खरगोश को लेते हैं, खरगोश क्या खाए, खरगोश घास खाती है और खरगोश को कौन खाता है, खरगोश को शेर खाता है। अब आगे आता है प्रश्न संख्या चार कि जंगली बाघ बाघ भेड़िया, शेर और तेंदुआ जैसे जानवर पौधे नहीं खाते हैं। क्या इसका मतलब यह है कि वे पौधे के बिना जीवित रह सकते हैं? क्या एक उपयुक्त स्पष्टीकरण प्रदान कर सकते हैं? नहीं, क्योंकि ये मांसाहारी जानवर जिन जंगली जीवों को खाते हैं वे सभी जानवर पेड़ पौधों पर निर्भर रहते हैं, अर्थात ये अपना भोजन पेड़ पौधों से प्राप्त करते हैं। कहने का मतलब जंगली बाघ, भेड़िया, शेर, तेंदुआ जैसे भी जो भी जानवर हैं ये कब तक जीवित रह सकते हैं? बिना पेड़ पौधे के जीवित नहीं रह सकते हैं। क्यों नहीं रह सकते हैं? क्योंकि ये पेड़ जिनको खाते हैं वो जीव जंतु भी पेड़ पौधों से ही जुड़े हुए हैं। जैसे मान लीजिए कि भेड़िया है, भेड़िया शेर को खाता है, भे, सॉरी भेड़िया जो है बकरी को खाता है या हिरन को खाता है, तो हिरन क्या खाता है? हिरन पेड़ पौधों को खाता है। अगर पेड़ पौधे नहीं रहेंगे तो हिरन नहीं रहेगा, जब हिरन नहीं रहेगा तो जंगली बाघ या भेड़िया या शेर तेंदुआ को अपना भोजन नहीं मिल पाएगा।
तो ये हो गया। अब इसके बाद आगे है कि नीचे दिए गए शब्दों से रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। मांसाहारी, उत्पादक, उपभोक्ता और सर्वाहारी। तो पक्का दिया इसमें गया है कि जो उत्पादक के द्वारा बने हुए भोजन को ग्रहण करते हैं उसे क्या कहते हैं? उपभोक्ता कहते हैं। अगला है वो जो सूर्य के प्रकाश, पानी, कार्बन डाइऑक्साइड और खनिज लवण का उपयोग करके अपना भोजन बनाते हैं उसे उत्पादक कहते हैं। और गा है जो दूसरे प्राणियों को भोजन के रूप में उपयोग करते हैं उसे मांसाहारी कहते हैं। और घा है जो वनस्पति और दूसरे प्राणियों का भोजन के रूप में उपयोग करते हैं उसे सर्वाहारी कहते हैं। अब इसमें है कि नीचे दिया गया नीचे दिया गया चित्र एक अधूरी खाद्य श्रृंखला को दर्शाता है। तो यहाँ पे क्या दिया गया है, ये पेड़ पौधे दिए गए हैं। पेड़ पौधे को कौन खाता है? टिड्डा खाता है। और टिड्डा को कौन खाता है? बंदर खाता है। अब खाद्य श्रृंखला में बंदर के बाद निम्न में से कौन सा जीव आएगा? तो बंदर को कौन खाता है? अब बंदर को शेर खाता है। हाँ, शेर तो बंदर को खाएगा। खरगोश खाती है तो खरगोश तो नहीं खाएगी क्योंकि खरगोश जो है शाकाहारी होता है। हिरण खाएगा, हिरण भी नहीं खाएगा क्योंकि हिरण शाकाहारी होता है। फिर रेणुसेरस होता है, ये रेणुसेरस यानी गैंडा ये भी नहीं खाएगा क्योंकि ये भी शाकाहारी होता है। तो इस तरह से हमारा ये आ ऑप्शन सही है, यानी बंदर को पेड़ पौधों को टिड्डा खाता है, टिड्डा को बंदर खाता है और बंदर को कौन खाएगा? शेर खाएगा। तो यहाँ पे हम इसमें सही का निशान लगा सकते हैं। अब आगे आता है नीचे दी गई श्रृंखला खाद्य श्रृंखला की सहायता से पूछे गए प्रश्नों के उत्तर लिखिए। अब यहाँ पे खाद्य श्रृंखला दी गई है, ये घास है, घास को कौन खाता है? टिड्डा खाता है। टिड्डा को कौन खाता है? चिड़िया खाती है। चिड़िया को कौन खाता है? सांप खाता है। सांप को कौन खाता है? चील खाता है। अब इसमें कुछ प्रश्न दिए गए हैं, जैसे कहा दिया गया है कि उपरोक्त खाद्य श्रृंखला में उत्पादक कौन कहलाएगा? तो घास उत्पादक कहलाएगा। फिर शाकाहारी प्राणी कौन है? तो टिड्डा जो है शाकाहारी प्राणी है। इसके बाद मांसाहारी प्राणी कौन है? चील जो है मांसाहारी है। फिर खाद्य श्रृंखला में प्रथम उपभोक्ता कौन है? तो प्रथम उपभोक्ता कौन है? ये टिड्डा है। और फिर कह रहे हैं खाद्य श्रृंखला में द्वितीय उपभोक्ता कौन है? तो द्वितीय उपभोक्ता कौन है? ये चिड़िया जो है द्वितीय उपभोक्ता है। अब अगला प्रश्न इसमें दिया गया है कि निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखिए। सन 1940 में एक टापू पर भूरे रंग का सांप आ गया, जिसकी वजह से एक समूह वर्ग की संख्या घट गई और कीट मकोड़ों की संख्या बढ़ गई। वह प्राणी कौन सा होगा जिसकी संख्या टापू पर सांप के लिए, सांप के लिए के लाए जाने से घट गई? देखिए, सांप का प्रिय भोजन क्या होता है? मेढक होता है।
और अगर वहाँ पे सांप आ गया मतलब कह रहे हैं कि एक समूह वर्ग की संख्या घट गई और कीट पतंगों की संख्या बढ़ गई तो कीट पतंगों को कौन खाता है? मेढक खाता है। तो मेढक को कौन खाता है? सांप खाता है, क्योंकि यहाँ पे सांप ला के छोड़ दिए गए हैं। तो अब जब सांप ला के छोड़ दिए गए तो सांप जो है मेढक का भक्षण कर लेगा, यानी मेढक को खा जाएगा। और मेढक ही जब नहीं रहेंगे तो जो है कीट पर मकोड़े, कीड़े मकोड़े इधर उधर इनकी संख्या बढ़ जाएगी और सांप की संख्या घट जाएगी, वो सारी मेढक की संख्या घट जाएगी, यानी कीड़ों मकोड़ों की संख्या बढ़ जाएगी क्योंकि मेढक उसका भक्षण करता है। जब मेढक ही नहीं रहेगा और, और तो यहाँ पे हम क्या कर सकते हैं, मेढक कह सकते हैं। सीधा सा हमको यही इसमें समझना है कि सांप जो है मेढक का भक्षण करेगा और मेढक क्या करता है, मेढक कीड़े मकोड़े कीट मकोड़ों को खाता है। जब सांप जो है मेढक को खा जाएगा तो कीट कीट मकोड़ों की संख्या बढ़ जाएगी और मेढक की संख्या घट जाएगी। अब अगला प्रश्न आता है कि कौन से जीव भोजन के रूप में मृत जानवरों मृत जानवरों जानवरों के मल मूत्र पौधों के पत्तों के साथ साथ पौधों के कचरे को भी विघटित करते हैं। तो इसको हम विघटक कहते हैं या इसे हम अपघटक भी कहते हैं। अब आगे अगला प्रश्न इसमें दिया गया है कि दिए गए खाद्य श्रृंखला, खाद्य जाल के अनुसार पूछे गए प्रश्नों के उत्तर लिखिए। अब यहाँ पे ये दिया गया है, ये पेड़ पौधा दिखाया गया है, वनस्पति दिखाई गई है। अब वनस्पति को कौन खाता है? टिड्डा खाता है। टिड्डा को कौन खाता है? छिपकली खाती है। छिपकली को कौन खाता है? चील खाता है। उसी तरह से अब ये घास को कौन खाता है? खरगोश खाता है। खरगोश को कौन खाता है? चील खाता है। उसी तरह से इसमें हम देखते हैं। अब ये चूहा क्या खाता है? चूहा घास भी खाता है, चूहा अनाज भी खाता है, लेकिन यहाँ घास की बात की गई तो चूहा क्या खाता है? चूहा घास खाता है। और चूहा और चूहा को कौन खाता है? सांप खाता है और चील खाता है। तो अब इसको हम देखते हैं, इसमें चूहे को कौन खाता है? चील और सांप खाता है। बाज क्या क्या खाता है? हम देखते हैं बाज छिपकली को भी खाता है, बाज टिड्डा को भी खाता है, और बाज जो है खरगोश को भी खाता है, चूहा को भी खाता है और सांप को भी खाता है। यानी बाज सबको खाता है। ये सबकी तरफ एरो का निशान दिखाया गया है। अब आगे है कि छिपकली क्या क्या खाती है। तो छिपकली को क्या दिखाया गया? छिप अभी हमने बताया था कि छिपकली क्या खाती है, ये टिड्डा को खाती है। तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं टिड्डा। अब अगला दिया गया है कि ऊपर दिए गए आहार नाल आहार जाल में चूहों की संख्या घट जाए तो खाद्य जाल पर क्या असर पड़ेगा। तो जब चूहों की संख्या घट जाएगी तो सांप का खाना नहीं मिलेगा। अब जब सांप की संख्या इसमें प्रभावित होगी, जब चूहों की संख्या घट जाएगी तो सांप की संख्या भी घट जाएगी, क्योंकि सांप क्या करता है, सांप चूहों को खाता है। तो चूहों की संख्या, इसको हम लिख सकते हैं कि चूहों की संख्या घटने से सांपों की संख्या घट जाएगी, जिसका सीधा प्रभाव चील पर पड़ेगा, क्योंकि चील क्या करता है, चील सांप को खाता है और सांप की संख्या घट जाएगी तो फिर क्या होगा, ये चील पर इसका प्रभाव पड़ेगा।
अब आगे दिया गया है कि जब लोग जंगल में घूमने जाते हैं तो छोटे छोटे तालाबों से पानी लेकर उसे उबालते हैं और उस पानी का इस्तेमाल खाना बनाने और पीने में करते हैं। एक तालाब से पानी निकालना सुरक्षित है जहाँ मछलियाँ और अन्य जीव रहते हैं। उन तालाबों या झरनों से पानी नहीं लेना चाहिए जिनमें बहुत कम जीव हों। इसके क्या कारण हो सकते हैं? तो आ दिया गया है इसमें कि अधिक जीवों को, अधिक जीवों को पकड़कर भोजन के रूप में उपयोग किया जा सकता है। और बा दिया गया है कि प्रदूषित जल में बहुत कम जीव पाए जाते हैं। गा दिया गया है कि गहरी और खतरनाक झीलों में जीव नहीं रहते हैं। और सा दिया गया है कि जिस पानी में कोई कार्बनिक पदार्थ नहीं होता है वह शुद्ध होता है, इसीलिए इसे संरक्षित किया जा सकता है। इसमें ये हो जाएगा प्रदूषित जल में बहुत कम जीव पाए जाते हैं, इसीलिए जो है जहाँ ज़्यादा जीव जंतु रहते हैं उस पानी को हम पी सकते हैं, खाने में उसका प्रयोग कर सकते हैं, नहीं जहाँ मछलियाँ और अन्य जीव जंतु ज़्यादा रहते हैं। लेकिन बता रहे हैं कि उन झरनों या तालाबों का पानी नहीं लेना चाहिए जहाँ बहुत बहुत कम जीव हों। तो बहुत कम जीव क्यों हैं? क्योंकि वहाँ का पानी जो है प्रदूषित है, प्रदूषित होने के कारण उसमें ज़्यादा जीव जंतु नहीं रह पाते हैं। तो यहाँ पे हम बा पे निशान लगा देंगे। अब अगला प्रश्न दिया गया है कि नीचे दिए गए खाद्य श्रृंखला के चित्र में प्रत्येक तीर का निशान प्राणी के आहार को दर्शाता है। यानी बकरी बकरी क्या खाती है? घास खाती है। और बकरी को कौन खाता है? बाघ खाता है। और सांप, हाँ, और फिर इसमें इस प्राणी का नाम नहीं दिया गया है, ये घास को खाती है और इसको जो है सांप खाता है। और सांप जो है चिड़िया को खाता है। और इसके बाद सांप को कौन खाता है? चील खाता है। और चिड़िया, चील जो है चिड़िया को खाता है। इसके बाद जो है ये लोमड़ी दिया गया है। अब यहाँ पे इस जानवर का नहीं दिया गया है, ये जो है जानवर को खाती है और लोमड़ी उसे खाती है। तो इस तरह से ये खाद्य श्रृंखला दी गई है। तो हमें इसमें ये बताना है कि आर की स्थिति मतलब नहीं, तो इसमें ये बताना है कि तो दिए गए चित्र में टिड्डे की स्थिति क्या होगी। तो क्योंकि चिड़िया जो है टिड्डे को खाता है, तो यहाँ पे लोमड़ी तो टिड्डे को खाएगी नहीं, तो यहाँ पे जो आर की स्थिति होगी, यहाँ पे जो है टिड्डा यहाँ पे होना चाहिए। तो इसमें हम एस में निशान, सा में निशान लगा सकते हैं। अब आगे दिया गया है कि दी गई खाद्य श्रृंखला में से किसी एक का भोजन जाल खींचिए, मतलब किसी एक का भोजन जाल खींचना है। दो दिए गए हैं, इसको हम दोनों का भोजन जाल खींच सकते हैं। इसमें जैसे हम सबसे पहले सूर्य बना दें, और सूर्य से सूर्य सूर्य से किसको पोषक मिलेगा? घास, यानी घास घास को उगाने के लिए हमें सूर्य की ज़रूरत पड़ेगी और फिर जब घा, टिड्डा क्या करेगा? घास को खाएगा और टिड्डा को किसे खाएगा? पक्षी खाएगा और पक्षी पक्षी किसको खाए, पक्षी को कौन खाएगा? पक्षी को उल्लू खाएगा क्योंकि उल्लू मांसाहारी होता है, वो वो पक्षियों को खाता है। और इसी तरह से हम इसका भी बना सकते हैं। तो इसको हम इस तरह से खींच सकते हैं खाद्य जाल को। ये यहाँ पे हम दिखाएँ हैं तो इसमें दो में से हमें एक ही बनाना है, चाहे हम इसको बना दें या इसको बना दें। अब इसके बाद आगे आता है अगला इसमें प्रश्न दिया गया है कि जब कारखानों से रासायनिक पानी किसी नदी या झील में बहाया जाता है तो उसमें रहने वाले जीवों का क्या होता है, इससे उनके खाद्य श्रृंखला पर क्या प्रभाव पड़ता है। तो इसका उत्तर हम ये लिख सकते हैं कि कारखानों से नदी या झील में बहाए गए रासायनिक पानी से नदी या झील का पानी प्रदूषित हो जाता है, क्योंकि कारखाने का पानी प्रदूषित होता है, जिसका प्रभाव पानी में रहने वाले जीव जंतुओं पर पड़ता है। पानी में रहने वाले जंतु समाप्त होने लगते हैं, जिससे खाद्य श्रृंखला प्रभावित होती है। तो इसमें हम ये उत्तर लिख देते हैं और ये पाठ हमारा यहीं पे समाप्त होता है। आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।